अब हम रुख करेंगे सबसे बड़ी जो खबर आज सामने निकल करके आ रही है जहानाबाद से। बिहार के सिद्धेश्वर नाथ मंदिर में भगदड़ हुआ है, 7 कांवरियों की इस हादसे में मौत हो गई है। चश्मदीदों ने बताया है कि दुकानदारों में मारपीट से अफरा तफरी मची और ये पूरा घटना हुआ। आपको बता दें कि बाबा के जलाभिषेक के लिए बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ जो है वो वहां पर लगी हुई थी। हादसे में 12 से ज़्यादा लोगों के घायल होने की भी खबर सामने आ रही है। घटना रविवार की देर रात 12 बजे घटी है। प्रत्यक्षदर्शी मनोज ने बताया कि मंदिर के पास फूल दुकानदारों के बीच झगड़ा हुआ था। इसके बाद ही अफरा तफरी मची, लोग एक दूसरे पर चढ़कर आगे बढ़ने लगे। और जो सबसे बड़ी बात देखिए इस घटना में सामने निकल करके आ रही है वो बताया जा रहा है कि प्रशासनिक चूक हुई है, वहाँ ठीक ढंग से व्यवस्थाएं नहीं की गई थी, जिससे भीड़ अनियंत्रित होती है और ये पूरा घटना को अंजाम दिया जाता है। कुछ प्रत्यक्षदर्शियों की बातें सामने आई है, वो सुनवाते हैं आपको उन्होंने क्या कुछ कहा है।
दर्शन करने।
लगभग कितने लोगों की इसमें मौत हुई है?
लगभग 25 से कम, अति 50 से कम नहीं है, 50।
अच्छा।
अभी हम तो नहीं गए थे, लेकिन हम बहुतों दर्शन करने वाले जो श्रद्धालु लोग थे, पूजा करने वाले से हम मिल चुके हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम 2 बजे रात से मखदूमपुर हॉस्पिटल में हैं।
हाँ।
और उसके बाद हमारा परिवार को लेके बॉडी को भेज दिया गया है 3:30 बजे, 3:15 बजे
यहाँ पे
हाँ।
jehanabad.
हाँ।
और उस समय से कोई यहाँ विधि व्यवस्था नहीं है। हम लोग चुपचाप मक्खी अति मच्छर कटवा रहे हैं।
अच्छा।
और वहाँ हम लोग को मखदूमपुर में बोल दिया गया कि जाइए तुरंत आपको पोस्टमार्टम होगा, लेकिन अभी तक कोई व्यवस्था नहीं है।
अच्छा। अच्छा।
और यहाँ तक जानकारी मिली है कि बराबर पहाड़ में भी प्रशासन की बहुत कमी है।
अच्छा।
4-5 पुलिस केवल थे और वो किनारे किनारे खड़े थे और दर्शन करने वाले जो लोग थे अपना धक्का धुक्की से चल अपना कर रहे थे और कोई देख रेख करने वाला नहीं है तो अपना मनमानी कर रहे थे। और बात है कि दो तरफ से रास्ता खुल गई है, गौ घाट से भी और पतलगंगा से भी।
हाँ।
इस कारण ऊपर में जाके काफी भीड़ जमा हो जाता है।
घटी है।
ये लोग बराबर गया था, बराबर में जो है
हाँ।
हमरा देखावे जरा पहले हमरा दस देखा देने ठोप
वहाँ, अच्छा बराबर में इन लोग गया था,
क्या हुआ है बताइए ना पूरा। हाँ।
पीछे ना लेता हमरा दिखा देना जैसे तू पीछे
पतलगंगा से ऊपर जो है, अच्छा
हाँ।
लेते रहिए ना।
हाँ।
रुक जा, पतलगंगा से ऊपर जो है
हाँ।
बाप रे बाप,
ये लोग उतर रही थी और इधर से लोग चढ़ भी रहे थे।
हाँ। अच्छा।
और आपाधापी में लाइनिंग व्यवस्था बढ़िया नहीं होने के कारण जो है भगदड़ मचा है।
हाँ। अच्छा।
और भगदड़ में कुछ ANCC के कुछ लड़कन कार्यकर्ता वॉलेंटियर के रूप में कुछ था।
हाँ।
प्रशासन नाम का तो कोई चीज प्रशासन था, प्रशासन तो और
अरे बात हुआ कुछ ना करो प्रशासन कुछ ना।
हाँ।
लाठी डंडा बरसाने लगा जो और भागा दगड़ मतलब भागने लगा आदमी, जिसके चलते ये दुर्घटना घटा है।
अच्छा।
सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहानाबाद की, ये तस्वीरें हैं। सिद्धेश्वर नाथ मंदिर में बड़ा हादसा हुआ है, 7 कांवरियों की मौत हो गई है, 12 से ज्यादा कांवरियों के घायल होने की खबर है। और देखिए घटनास्थल पर चीख पुकार मच गई जैसे ही परिजनों को सूचना मिली कि इस घटना में उनके अपने लोग जो हैं उनकी मौत हो गई है, उसके बाद वहां पर चीख पुकार मच जाती है। फिलहाल वहां देखिए स्थिति को नियंत्रण में लेने की कोशिश की जा रही है और जो जहानाबाद के डीएम हैं उनके भी नज़र में ये जो पूरा हादसा है वो आया है। और मामले में अब जो ये सबसे बड़ी बात सामने आ रही है, जो लगातार हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि प्रशासनिक चूक हुई है और प्रशासनिक गतिविधियां अगर वहां पर पहले से मौजूद होती तो कई लोगों की जानें जो हैं वो बचाई जा सकती थी। अगर एम्बुलेंस की व्यवस्था होती तो जैसे ही भगदड़ में लोग घायल हुए थे उन्हें तत्काल प्रभाव से अगर अस्पताल लाया जाता तो कई लोगों की जानें बच सकती थी। जैसा कि वहां पर मौजूद प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि अगर लापरवाही प्रशासन की ओर से नहीं बरती गई होती, अगर सारी चीज़ें व्यवस्थित होती, सारी चीज़ों की सुविधाएं यहां पर मौजूद होती, सभी चीज़ों को नियंत्रित करने का यहां पर प्रयास जिला प्रशासन की ओर से किया गया होता तो ये घटना इतना विकराल रूप नहीं लेती, ये घटना इतना बड़ा हादसा के रूप में तब्दील नहीं होती। और देखिए सबसे अहम बात यह है जो प्रत्यक्षदर्शियों ने कहा है कि मौत का आंकड़ा बढ़ सकता है, कई लोगों के अभी भी वहां पर दबे होने की खबर सामने आ रही है, तो मौत का आंकड़ा आने वाले दिनों में भी हम देखेंगे कि बढ़ सकता है और कुछ और जो लोग घायल हैं उनकी भी मौत हो सकती है, क्योंकि कई की स्थिति भी गंभीर बताई जा रही है।